गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में चालुक्य वंश के शासक पुलकेशिन द्वितीय और हर्ष के मध्य जो युद्ध हुए थे उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा छात्रों, जो पुलकेशिन सेकंड है ये बादामी के चालुक्यों का एक सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि पुलकेशिन द्वितीय कौन था, इसके जीवन, इसका जीवन परिचय मैंने पहले वाले वीडियो में आपको बताया है। चालुक्यों के बारे में भी इंफॉर्मेशन मैंने पहले आपको दी थी, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज करवा देती हूँ ताकि वीडियो पहले वाले वीडियो से कनेक्ट हो जाए, आपके इजीली समझ में आ जाए। ठीक है, तो देखिएगा जो चालुक्य राजवंश है ये दक्षिण भारत में एक महान राजवंश था और चालुक्यों की तीन शाखाएं थी, बादामी या वातापी के चालुक्य, वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य। तो जो वातापी या फिर बादामी के जो चालुक्य थे ये चालुक्य मूल चालुक्य थे, अर्थात प्रारंभिक चालुक्य थे। तो इनकी वातापी के चालुक्यों की राजधानी पहले वातापी थी, इसलिए इनको वातापी के चालुक्य, फिर बादामी होती तो बादामी के चालुक्य भी कहा जाता है। और बादामी के चालुक्यों के जो संस्थापक थे वो पुलकेशिन फर्स्ट थे। पुलकेशिन फर्स्ट हैं वो रणराग के पुत्र थे। सामंतीय स्थिति से पुलकेशिन सेकंड है वो चालुक्यों को निकालता है तथा चालुक्य राजवंश की स्थापना करता है। इसके बाद आता है इसका पुत्र कीर्तिवर्मन प्रथम। अब जो कीर्तिवर्मन प्रथम है, ये जब कीर्तिवर्मन प्रथम है, इसकी जब मृत्यु होती है तो इसके तीन पुत्र होते हैं, वो अल्पवयस्क होते हैं, उनमें सबसे बड़ा पुलकेशिन सेकंड होता है। और इस कारण से पुत्रों के अल्पवयस्क होने के कारण क्या होता है कि कीर्तिवर्मन प्रथम को अपने छोटे भाई मंगलेश को शासक बनाना पड़ता है। और आगे चल के क्या होता है कि पुलकेशिन सेकंड और मंगलेश दोनों के बीच में युद्ध होता है और पुलकेशिन सेकंड वह मंगलेश की हत्या कर देता है तथा चालुक्य राजवंश की गद्दी पे बैठता है। अब क्या होता है कि जो पुलकेशिन सेकंड है एक महत्वाकांक्षी और शक्तिशाली शासक था, तो ये अपने साम्राज्य का विस्तार भी करना चाहता है। और बात क्या होती है कि जो उत्तर साइड में वर्धन वंश का जो शक्तिशाली शासक था हर्षवर्धन, इसके और पुलकेशिन सेकंड के मध्य युद्ध होते हैं। और लास्ट में क्या होता है कि चालुक्यों और पल्लवों के बीच में भी युद्ध होते हैं। तो पुलकेशिन सेकंड के समय पल्लव शासक महेंद्र वर्मन होता है, फिर महेंद्र वर्मन के साथ युद्ध होता है, उसमें पुलकेशिन सेकंड उसको हराता है। फिर छः सौ बयालीस ईस्वी में क्या होता है कि जो महेंद्र वर्मन प्रथम है उसका बेटा है नरसिंहवर्मन प्रथम, वो इनको पुलकेशिन सेकंड को हराता है और पुलकेशिन सेकंड के शायद इसी समय मृत्यु हो जाती है और जो नरसिंहवर्मन प्रथम प्रथम है वह वातापीकोण्ड की उपाधि धारण करता है। इस प्रकार से हमने पहले वाले वीडियो में आपको अच्छे से समझाया था। अब हमने अलग से वीडियो बनाया है ताकि एग्जाम में आपको हेल्प मिल सके और कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, पुलकेशिन द्वितीय और हर्ष के मध्य युद्ध का विवरण बताइए। तो देखिएगा, अब ये जो हर्षवर्धन है इसका साम्राज्य विस्तार कहाँ से कहाँ तक था? ये उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण विंध्य पर्वत तक तथा पूर्व में कामरूप से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र तक था। ठीक है, मतलब कि उत्तर में संपूर्ण भारत पर हर्षवर्धन का अधिकार था और जो पुलकेशिन सेकंड है ये दक्षिण में गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश तक इसका साम्राज्य विस्तार था। अब क्या होता है कि जो दक्षिण भारत है इसको उत्तर भारत से अलग करने वाली एक नदी होती है जो नर्मदा नदी होती है और दूसरी विंध्याचल पर्वत पहाड़ियाँ होती थी। क्या होता है कि मालवा और गुजरात है, यहाँ पे यह नदी बहती थी मालवा और गुजरात में, और वहीं वहीं इसके समानांतर और महाराष्ट्र में विस्तारित जो विंध्याचल की पर्वतमालाएं थी। अब क्या होता है कि हर्षवर्धन और जो पुलकेशिन सेकंड है ये अपने साम्राज्य विस्तार की योजनाएं बनाते हैं और यहीं कहाँ पर मालवा और गुजरात में इनके जो साम्राज्य विस्तार की योजनाएं ये टकरा जाती हैं, अर्थात युद्ध होता है जो नर्मदा के तट पर होता है। ठीक है, अब देखिएगा, हम कह सकते हैं कि दक्षिण भारत का जो सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था वह पुलकेशिन सेकंड था और उत्तर का जो सबसे शक्तिशाली शासक था वह वर्धन वंश का शासक हर्षवर्धन था। और ये जो पुलकेशिन सेकंड है साम्राज्य विस्तार कर रहा था और इसकी उत्तरी सीमा नर्मदा नदी तक विस्तृत हो जाती है और इधर हर्षवर्धन भी नर्मदा नदी तक अपना साम्राज्य विस्तार कर लेता है। तो दोनों के जो साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षाएं हैं जिसके कारण संघर्ष होना अनिवार्य हो जाता है। तो जो ये पुलकेशिन सेकंड है ये 610 से 642 ईस्वी तक शासक रहा था और बादामी के चालुक्य वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं पुलकेशिन द्वितीय तथा हर्ष के मध्य युद्ध का विवरण। देखिएगा, पुलकेशिन द्वितीय चालुक्य वंश का शक्तिशाली राजा था। वेनसांग उसकी शक्ति एवं प्रभाव की प्रशंसा करता है। तो जो वेनसांग है ये 641 ईस्वी में पुलकेशिन सेकंड के दरबार में यात्रा करने आता है और ये हर्षवर्धन के काल में भी आया था। वेनसांग के बारे में भी हमने आपको पहले वीडियो दिखाया था।
हर्ष के विजयों के परिणामस्वरूप उसके राज्य की पश्चिमी सीमा नर्मदा नदी तक पहुंच गई। किसकी? पुलकेशिन सेकंड की। उधर पुलकेशिन सेकंड भी उत्तर की ओर राज्य का विस्तार करना चाहता था। ऐसी स्थिति में दोनों के बीच युद्ध होना असंभव मतलब आवश्यक हो जाता है और इसके परिणामस्वरूप हर्ष और पुलकेशिन सेकंड के बीच नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें हर्ष की पराजय हुई। और इस उपलक्ष्य में क्या करता है पुलकेशिन सेकंड दक्षिणा पथेश्वर और परमेश्वर की उपाधियां धारण करता है। अब देखिएगा पुलकेशिन तथा हर्षवर्धन दोनों के बीच हुए युद्ध से संबंधित महत्वपूर्ण दो प्रमाण मिलते हैं। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं प्रमाणों के बारे में, तो देखिएगा पुलकेशिन द्वितीय का एहोल अभिलेख। देखो एहोल अभिलेख है, इसके बारे में हमने आपको पहले भी काफ़ी बार बताया है, फिर सुन लीजिएगा। एहोल अभिलेख कर्नाटक बीजापुर में स्थित है और इसके जो रचयिता हैं वो रवि कीर्ति हैं, जो एक जैन विद्वान थे। ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है। और अभिलेख अर्थात प्रशस्ति, मतलब कि जो राजा होते थे वे अपने गुणों की प्रशंसा के लिए ये सब लिखवाते थे। तो इस एहोल अभिलेख के अनुसार अपार ऐश्वर्य द्वारा पालित सामंतों की मुकुट की आभा से आच्छादित हो रहे थे चरण कमल, जिसके युद्ध में हाथियों की सेना के मारे जाने के कारण जो भयानक दिखाई दे रहा था, ऐसे हर्ष के आनंद को उसने अर्थात किसने, पुलकेशिन ने भय से विगलित कर दिया। ठीक है, मतलब कि एहोल अभिलेख कहता है कि भाई जो पुलकेशिन सेकंड है इसने हर्ष को हराया था। वेनसांग का यात्रा विवरण कौन सा है? सीयू की। तो कई कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, वेनसांग की पुस्तक का नाम सीयू की है। उसके अनुसार अपने राज्यारोहण के बाद लगातार छह वर्षों तक हर्ष ने अनेक युद्ध किए। उसने कई शक्तियों को पराजित किया, परंतु मोहोलच अर्थात महाराष्ट्र का शासक बड़ा वीर और स्वाभिमानी था। उसने हर्ष की दीनता नहीं मानी। यहाँ चीनी यात्री ने जिस राजा का उल्लेख किया है उससे पता चलता है कि वो पुलकेशिन सेकंड ही था। तो एहोल अभिलेख और जो वेनसांग की सीयू की है, इनसे पता चलता है कि जो आपके पुलकेशिन सेकंड इसने हर्ष को पराजित किया था। ठीक है, सुधाकर चट्टोपाध्याय का विचार है, एक विद्वान है सुधाकर चट्टोपाध्याय, उनका विचार है कि तत्कालीन भारत के इन दो महान राजाओं के बीच होने वाला ये अकेला युद्ध नहीं था, उनके संघर्ष बाद में भी जारी रहे थे। 643 ईस्वी में हर्ष का कोंगोद पर आक्रमण पुलकेशिन के विरुद्ध उसकी एक मोर्चाबंदी थी। इसे जीतकर हर्ष ने अपनी पुरानी पराजय का बदला चुकाया तथा पुलकेशिन के कुछ प्रदेशों पर अधिकार कर लिया था। ठीक है भाई, ये विद्वान ऐसा कहते हैं कि इस युद्ध के बाद भी कई युद्ध पुलकेशिन और हर्षवर्धन के मध्य हुए थे और इनमें पुलकेशिन हैं इसको हर्ष ने हराया था। ठीक है, तो देखिएगा, ये जो, ये आपका जो हर्षवर्धन और पुलकेशिन सेकंड के मध्य जो युद्ध हुआ था नर्मदा नदी के तट पर, यह 612 ईस्वी में लड़ा गया था और इस युद्ध में हर्ष की पराजय होती है और जो पुलकेशिन सेकंड है ये दक्षिणापथेश्वर और परमेश्वर की उपाधि धारण करता है। दक्षिणापथेश्वर और परमेश्वर की उपाधि के अलावा जो पुलकेशिन सेकंड है इसने श्री पृथ्वी वल्लभ सत्याश्रय की उपाधि भी धारण की थी। ठीक है, तो ये एक छोटा सा वीडियो था जिसमें हमने पुलकेशिन सेकंड और हर्षवर्धन के मध्य हुए युद्ध के बारे में आपको बताया। वीडियो एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार से हम आपको इतिहास विषय से संबंधित और भी महत्वपूर्ण वीडियो दिखाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।